हेलो गाइज, एनसीपी के हेड sarad pawar को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा गाइज आप सबको पता है कि एनआईए अपनी तरफ से बहुत तेज़ी से कार्रवाई कर रही है। जैसे ही एनआईए आई उसी दिन जो है sachin vaze को उन एनआईए की टीम के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया है और उनकी तरफ से कार्रवाई बहुत तेज़ी से चल रही है और बताया जा रहा है कि कुछ ही टाइम में कुछ बड़े आईपीएस ऑफिसर से लेकर कुछ पॉलिटिशियन को भी अरेस्ट किया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात अभी जो सामने आ रही है वो sarad pawar को लेकर आ रही है। sarad pawar जो कि गाइज आपको बता दूं कि कल जो है बहुत ही ज़्यादा अर्जेंटली वो दिल्ली पहुंचे थे। सडनली वो जो है दिल्ली पहुंचे थे और जब वो दिल्ली में पहुंचकर उन्होंने एक गुप्त मीटिंग बुलाई थी। अब किसके साथ मीटिंग थी किसके साथ नहीं वो अभी तक पता नहीं चली, लेकिन जो है sarad pawar ने एक मीटिंग बुलाई थी। दिल्ली में जाके वो कुछ लीडरों से वो मिले हैं। अब वो किस पार्टी के लीडर हैं कैसे हैं उसको लेकर अभी तक अपडेट नहीं आई, लेकिन जो है sarad pawar कल दिल्ली गए थे और वहाँ से वो जो है अभी तक रिटर्न आ चुके हैं। तो सबसे बड़ी बात जो अभी सामने आ रही, जैसा कि आप सबको पता है कि सुशांत सिंह राजपूत केस में क्या हुआ था, सीबीआई आते ही siddharth pithani को कभी यहाँ पूछताछ के लिए बुलाती थी, कभी वहाँ ले जाती थी, डेली कुछ ना कुछ पूछताछ करती थी और हर एक बंदे से पूछताछ करती थी। सीबीआई भी बहुत जोश में काम कर रही थी, लेकिन सडनली क्या हुआ सीबीआई की तरफ से नथिंग। सीबीआई पूरी तरह से शांत बैठी हुई है पिछले छः से सात महीने से और कोई भी अपडेट नहीं आई। और उस टाइम भी अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको एक न्यूज़ दी थी जिसमें बताया गया था कि devendra फडणवीस और साथ में ही संजय राउत के बीच में काफ़ी बड़ी बड़ी मीटिंग जो है उस टाइम सामने आ रही थी, जिस टाइम सुशांत सिंह राजपूत केस जो है बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड था। तो इन दोनों के बीच में जब मीटिंग हुई थी उसके बाद आपको याद होगा तो किस तरह से सीबीआई से लेकर जितनी भी एजेंसीज थी कितना शांत हो गई। अब वही डर पब्लिक को अब यहाँ पे लग रहा है, पब्लिक की तरफ से सवाल उठना स्टार्ट हो गया कि sarad pawar जो क्या दिल्ली में इसीलिए गए थे कि ऐसा जैसा कि पिछली बार सुशांत सिंह राजपूत केस में सीबीआई अभी तक डिले कर रही है केस को, क्या इस केस में भी इसी तरह डिले होना स्टार्ट हो जाएगा? क्या ये भी केस उसी तरह मनसुख हिरेन केस और साथ में ही जो वो हैं क्या नाम है उनका, मुकेश अंबानी, सॉरी मुकेश अंबानी के घर के बाहर जो गाड़ी खड़ी थी, स्कॉर्पियो खड़ी थी, वो उनके साथ में भी वही सेम चीज़ हुआ। क्योंकि गाइज आपको बता रही है amir khan की जो है एक मूवी आने वाली थी और वो मूवी थी mahabharat, और उस मूवी में जो जितना भी पैसा लगने वाला था वो पूरा का पूरा पैसा जो था अंबानी लगाने वाले थे, मुकेश अंबानी। लेकिन अभी सडनली कुछ दिनों पहले की बात है, मुकेश अंबानी ने इस मूवी को वो पूरी तरह से इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया। अब क्या रीज़न था इसके उसके पीछे क्या नहीं वो नहीं पता, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि क्या यही एक रीज़न था जिसकी वजह से अंबानी के घर के सामने वो सारी चीज़ें हुई। अब मुकेश अंबानी के घर के सामने जो गाड़ी खड़ी हुई या जो भी है या जितने भी केस चल रहे हैं, क्या उसके ही वजह से हुए? क्योंकि मुकेश अंबानी ने कुछ दिन पहले ही ये सारा चीज़ किया था कि उन्होंने जो है मूवी जो थी amir khan, amir khan की, उस मूवी को पूरी तरह से बंद कर दिया, जो कि mahabharat में amir khan जो है श्री कृष्ण का, कृष्ण भगवान का रोल प्ले करने वाले थे। तो कहीं ना कहीं बात जो है पूरी तरह से घूम फिर के फिर उसी तरह से सामने आ रही है और पब्लिक की तरफ से फिर से सवाल उठने स्टार्ट हो गए हैं कि क्या वही चीज़ें होगी जो कि सुशांत सिंह राजपूत केस में हुआ सीबीआई की तरफ से, क्या एनआईए भी इसी तरह शांत बैठ जाएगी? वो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। आप गाइज आपका क्या ओपिनियन है इसमें, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।